हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। जैसे कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, आज हम करने जा रहे हैं asian paints के दो पॉपुलर पेंट प्रोडक्ट्स के रिव्यू, जो कि पहला है एस एक्सटीरियर एमल्शन और दूसरा है apex advanced डस्ट प्रूफ। ये दोनों ही एक्सटीरियर पेंट है। इन्हें घर की बाहरी दीवारों को पेंट करने के लिए बनाया गया है। इन दोनों पेंट को हमने अपनी साइट पर यूज़ किया है और यूज़ करने के बाद ही आपके लिए यह रिव्यू लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों पेंट की क्वालिटी कैसी है, 20 लीटर पेंट की बाल्टी में कितना एरिया पेंट हो जाएगा और दोनों पेंट का एमआरपी कितना है, और आपको देंगे कुछ यूज़फुल टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है asian paints का एस एक्सटीरियर एमल्शन। यह बकेट 20 लीटर की है, इसमें 20 लीटर पेंट है। बकेट पर लिखा है परफॉर्मेंस वारंटी 3 इयर्स। पर ध्यान रहे, किसी भी चीज़ की वारंटी तभी मिलती है जब पक्का बिल हो, इसलिए खरीदते समय टैक्स इनवॉइस यानी कि पक्का बिल जरूर लें। इसी के नीचे लिखा है वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी। यह अच्छी बात है कि पेंट वाटर रेजिस्टेंट है और वैसे भी एक्सटीरियर पेंट है तो वाटर रेजिस्टेंट भी होना चाहिए। और नीचे देखें तो लिखा है क्वांटिटी 20 लीटर, मतलब 20 लीटर नेट। उसके नीचे लिखा है एमआरपी सैंतीस सौ पचास रुपये इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। ध्यान रखें, पेंट मार्केट में अपनी एमआरपी से 8 से 10% डिस्काउंट पर मिल जाता है, इसलिए खरीदते समय बार्गेनिंग जरूर करें। साइड में लिखा है पेंट का नाम एस, इसके नीचे लिखा है बैच नंबर आर टू सेवन थ्री और उसके नीचे दिया है पैक्ड डेट यानी कि zero nine two zero two one, September twenty twenty one की पैकेजिंग डेट है। जैसे कि हर प्रोडक्ट की एक्सपायरी डेट होती है, सिमिलरली पेंट की भी एक्सपायरी डेट है जो छोटे-छोटे अक्षरों में लिखा गया है best before 36 month from packed date. 36 महीनों का समय काफ़ी लंबा चौड़ा समय है, पर एक ही कंडीशन में पेंट यूज ना हो, ओपन बकेट ना हो। बकेट को घुमाकर देखेंगे तो साइड में लिखी हुई है डायरेक्शंस फॉर यूज़। चलिए पढ़ते हैं क्या लिखा है। सबसे ऊपर लिखा है Asian Paints Ace exterior emulsion is a water based exterior wall finish suitable for dry to moderately humid climatic conditions. साफ साफ लिखा है ड्राई और ह्यूमिड क्लाइमेट वाले एरिया में यूज़ करने के लिए इसे बनाया गया है। हैवी रेनफॉल वाले एरिया में इसे यूज़ ना ही करें तो अच्छा होगा। डायरेक्शन फॉर यूज़ दिया गया है। सबसे पहले है cleaning direction, ensure that the surface to be painted is free from any loose paint, dust और ग्रीस।
Any previous growth of fungus algae needs to be removed thoroughly by wire brushing and cleaning with water. मतलब पेंट से पहले दीवार को अच्छे से साफ कर लें, उस पर किसी भी प्रकार की धूल, मिट्टी या फिर फंगस ना हो। सेकंड पॉइंट लिखा है filling. Surface imperfections such as holes, dents, fine cracks are to be filled with Asian paint, wall putty or a mixture of white cement and fine sand. मतलब पेंट से पहले दीवार के गड्ढे, क्रैक्स आदि को सीमेंट पुट्टी से भर दें। Third point is primer. Freshly plastered surfaces must be allowed to cure completely. On such surfaces, apply one coat of Asian Paints exterior wall primer by thinning 1 liter of primer with 1 liter of water. Allow to dry for 4 hours. मतलब टॉप कोट से पहले दीवार पर प्राइमर जरूर करें। एक लीटर प्राइमर में एक लीटर पानी आप मिला सकते हैं और प्राइमर को चार घंटे तक सूखने देना है। Fourth point is top coat. Apply 2 to 3 coats by diluting 1 litre of Asian Paints Ace with maximum 750 ml of water. A gap of 4 to 6 hours should be given between two coats. मतलब आपको एक litre Ace exterior emulsion paint में मैक्सिमम साढ़े सात सौ एम एल पानी ही मिक्स करना है और दो से तीन कोट पेंट भारी दीवारों पर अप्लाई करना है। और लास्ट में दी है इस पेंट के लिए कुछ मेंटेनेंस टिप्स। इस पर लिखा है पेंट पर किसी तरह का एल्गी और फंगल ग्रो ना हो और छः महीने में भारी सरफेस को क्लीन करते रहें। तो यह थी एक्सटीरियर एमल्शन पेंट की कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन जो बकेट पर लिखी हुई है। अब हम देखते हैं apex advanced कैसे अलग है एस एक्सटीरियर एमल्शन से। यह एपेक्स एक्सटीरियर पेंट की बाल्टी है। बकेट पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ है advanced dust proof, anti algae formula, weather guard, five year performance warranty. यह 20 लीटर की बकेट है जिसका एमआरपी है छः हज़ार नब्बे रुपये inclusive of all taxes. Side में पेंट का नाम लिखा है apex advance, बैच नंबर और मैन्युफैक्चरिंग डेट, एक्सपायरी डेट है 36 month from date of manufacturing. Side में लिखा है directions for use. Direction for use सारी वही है जो ace emulsion की है। फोर्थ पॉइंट में लिखा है एक लीटर पेंट में मैक्सिमम 400 एम एल पानी मिला सकते हैं। यही डाइल्यूशन एस में एक लीटर पेंट में साढ़े सात सौ एम एल तक है। इससे यह पता लगता है एपेक्स को ज़्यादा पतला नहीं करना और दो से तीन टॉप कोट पेंट दीवार पर अप्लाई करने हैं। तो यह थी दोनों पेंट्स की अनबॉक्सिंग। अब कवरेज एरिया, फिनिश क्वालिटी और रिकमेंडेशंस की बात कर लेते हैं। एपेक्स एक महंगा पेंट है, इसे आप हाई रेनफॉल एरिया में यूज़ करें। एस का दाम लगभग एपेक्स से आधा है। इसे आप ह्यूमिड और ड्राई एरिया में यूज़ करें जहां बारिश कम होती है। एपेक्स पेंट की फिनिश स्मूथ और शीन है, हल्का सा ग्लोस यानी कि चमक देखने को मिलती है।
ace paint की फिनिश मैट है, पेंट फिनिश स्मूथ है, पर इसमें कोई चमक देखने को नहीं मिलती। कवरेज एरिया की बात करें तो एस की 20 लीटर की बाल्टी लगभग 1500 से 2000 स्क्वायर फीट एरिया कवर करती है और एपेक्स की 20 लीटर की बाल्टी लगभग 2000 से 2500 स्क्वायर फीट एरिया कवर करती है। यह थी हमारी अपनी ऑब्जर्वेशन। अगर दीवार पर प्राइमर किया गया है तो पेंट की कवरेज एरिया ज़्यादा रहेगी और अगर प्राइमर नहीं किया है तो दीवार पर कवरेज एरिया कम रहेगी। यह कई बार कलर शेड्स पर भी निर्भर करता है। लाइट कलर में कवरेज एरिया ज़्यादा मिलता है और डार्क कलर में कम, क्योंकि डार्क कलर में तीन से चार कोट पेंट तो लग ही जाते हैं। चलिए इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आप इंटीरियर रेनोवेशन या फिर कंस्ट्रक्शन से जुड़ी कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें Instagram पर डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो स्लॉट बुक कर हमसे फ़ोन पर भी सलाह ले सकते हैं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.